कि पौधा 15 से 20 दिनों में ही खूब सारे फल और फूल से लद जाए। जो आप ट्रांसप्लांट करें पौधे, वो 10 से 15 दिन में ही बहुत बड़े बड़े हो जाएँ और आपको जल्दी से फल और फूल दें। तो आपके लिए ही ये वीडियो है और आज का वीडियो आप लोग फुल देखिएगा। ना केवल ये फर्टिलाइज़र जो कि मैं आज आपको वीडियो में बताऊँगा, ये ना ही केवल आप लोग अपनी सब्जी वाले पौधों में डाल सकते हैं, साथ ही साथ आप इसको फ्लावरिंग प्लांट्स में भी डाल सकते हैं, जैसे मधुमालती, रोज़, विंका और लोटस और कई सारे ऐसे पौधे जो कि आप लोग को पसंद हैं। तो ये ऑल इन वन फर्टिलाइज़र है जो कि ऑल इन वन प्लांट में यूज़ होता है। तो दोस्तों वीडियो देखिएगा अंत तक, जिससे कि पूरी इन्फॉर्मेशन समझ है। और चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो ये है वो खाद जिसकी हम बात कर रहे थे। इसके अंदर हमने मिलाया है आ, पूरा एक कंडा यानी उपला या खेंडवी जो कि आपके यहाँ बोलते हो। इसमें मैंने एक उपला और आ, करीब दो चम्मच बेसन माइक्रोब्स बढ़ाने के लिए और एक स्मॉलर पीस गुड़ यानी कि कुल मिला के एक HUMIC ACID जैसा बन गया है। और कम से कम मैंने इसमें एक मुट्ठी मिट्टी डाली होगी। और ये मेरा लिक्विड फर्टिलाइज़र रेडी है। मैंने इसे ढक के रखा था। इसका मैंने यूज़ भी बता चुका हूँ अपनी और वीडियोज़ में।
और इसका मैं यूज़ अपने हर एक पौधे में करता हूँ, जिससे कि मेरे पौधे के अंदर आप देख ही रहे हैं कि कितनी सारी कलियाँ आ रही हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे जो गुड़हल का पौधा है, इसके अंदर भी पहले कलियाँ नहीं आ रही थी। आप मेरी वीडियोस में जाके देखिए। और जैसे ही मैंने ये वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र डाला, मेरे पौधों में तो जादू ही हो गया कसम से। बस एक बार इसका आप लोग यूज़ करके देखिए, आप लोग फल और फूल पा पा के थक जाओगे। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे कैसे यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको ये बता तो दिया कि इसे बनाना कैसे है। मैं एक और बार फिर से रिपीट करना चाहूँगा कि आप लोग अपने जो भी रेशो लें, उसके अंदर आप लोग लें थोड़ा पानी, यानी दो लीटर पानी में एक उपला नॉर्मल साइज़ का मिलाएं और करीब दो से चार चम्मच बेसन, एक स्मॉलर पीस आप लोग गुड़ डालें और बस रेडी हो जाएगा आपका चार से पाँच दिन के बाद लिक्विड फर्टिलाइज़र, जो कि हर एक पौधे में इंस्टेंट टॉनिक का भी काम करेगा।
और इसकी अच्छी प्रोडक्शन के लिए और अच्छे रिजल्ट्स के लिए आप इसे ढक के शेड वाले अंधेरे में रखें, ताकि अंधेरे में जो माइक्रोब्स इसके अंदर पनपे वो काम कर सकें। देखिए, गुड़ हम इसलिए डालेंगे और बेसन ताकि जो माइक्रोब्स बने वो उनका भोजन रहे और कंडे के अंदर माइक्रोब्स रहेंगे और पानी से वो आ, उन्हें स्पेस मिलेगा रहने का। तो ये थी छोटी सी साइंस इसके पीछे की। और लिक्विड फर्टिलाइज़र हमने रेडी कर लिया, आप लोग को मैंने बताया और पिछली वीडियो में मैंने रेडी भी किया था। और अब मैं आप लोग को इसको डाल के बताऊंगा अपने पौधे में। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसे रेडी कर लिया। अच्छा, मैंने इसका रेशो क्या रखा ये भी मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ। फ्रेंड्स, मैंने इसके अंदर का इसका रेशो रखा है 80 बाय ट्वेंटी रेशो, यानी कि 80% वाटर में मैंने 20% ये छान के नहीं डाला, मैंने नॉर्मल ही डाल दिया। और अब इसे हम ऐसे सिंपल सिंपल अपने सारे पौधों में डाल देंगे, जिससे कि हमारे पौधों की जो ग्रोथ होगी वो बहुत रैपिड होगी। और हमारे कोई सा भी प्लांट हो या किसी भी प्रकार का हमारा पौधा हो, ये सब में यूज़फुल रहता है। बस इसे एक बार डाल के देखिए और जितनी बार भी आप इसे डालेंगे, और इसे अगर बात की जाए कब कब डालना है तो आप लोग इसे 15 से 20 दिन में दोबारा रिपीट कर सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो ऐसे ही
तो फ्रेंड्स, हमारा जो बचा हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र है, हम इसे ऐसे ही वेस्ट नहीं करेंगे। तो हम इस बचे हुए लिक्विड फर्टिलाइज़र को अपने ऑर्नामेंट या हम इसे बाकी अपने प्लांट्स में डालेंगे, जो कि हमारे जो हमारे गार्डन में परमानेंट रहते हैं। जैसे कि हमारे स्नेक प्लांट हो गए, एलोवेरा हो गया, इटालियन बेसिल हो गया। अगर कोई फाइकस का प्लांट है तो आप उसमें भी ज़रूर डाल सकते हैं, या कोई पाम या कोई कैक्टस टाइप का प्लांट है तो उसमें भी ज़रूर डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं विंका, अमेरिलिस लिली और इटालियन बेसिल और यहाँ पे मेरा डिफेनबैकिया का प्लांट, कीली का प्लांट, मैं हर एक प्लांट में इसे यूज़ करूँगा जिससे कि मुझे ज़्यादा अच्छे से अच्छे रिज़ल्ट मिल सके। और अब यहाँ पे मैं इसे अपने ऐड ऑन करूँगा हिबिस्कस के प्लांट में, जिससे कि इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग हो सके। और ये मेरे पर्पल विंका का प्लांट है जिसके के अंदर मैंने इसे ऐड ऑन कर दिया है। और ये है मेरा चंपा का प्लांट, जो कि मेरा one of the most favourite plant है। इसके अंदर भी इसे ज़रूर ऐड ऑन करूँगा। और इन सब प्लांट्स की ज़्यादातर कोई केयर नहीं करता मैं पूरा साल भर, तो जब मैं अपना ऐसे ही फर्टिलाइज़र बनाता हूँ तो इसको इसके अंदर ज़रूर ऐड ऑन करता हूँ, या जो मेरा बाकी बचा फर्टिलाइज़र है मैं उसे इस तरह मिट्टी में ही डाल देता हूँ, जिससे कि इसके अंदर माइक्रोब्स और भी ज़्यादा डिवाइड हो सके। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताना। और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल the GIRI BAGH को सब्सक्राइब करके वीडियोस को भी आप लाइक कर सकते हैं। और जो मेरा तुलसी का प्लांट है मैं उसमें भी इसको ज़रूर डालूंगा। बाकी और अपडेट्स के लिए आप लोग कमेंट करें। Thank you.